नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों रिसेंटली मैंने एक न्यू पीसी बाय किया हूं और इस पीसी के backup के लिए मैंने यहां पे एक यूपीएस को बाय किया हूं। आप देख सकते हो कि इतना छोटा सा यूपीएस है, इसके द्वारा मुझे केवल 10 मिनट का backup मिल पा रहा है, इससे ज़्यादा backup मुझे नहीं मिल पा रहा है। और जैसे कि मालूम है कि मुझे वीडियो एडिट करना पड़ता है और उसके लिए मुझे backup चाहिए ज़्यादा टाइम के लिए। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं यहाँ पर एक tall Tubular Battery का इस्तेमाल कर रहा हूँ, जिसको Eastman Company के द्वारा बनाया गया है। ये जो बैटरी है, इस बैटरी का कैपेसिटी आप यहाँ पे देख सकते हो, लिखा गया है 150 एएच, जिसका ऑपरेटिंग वोल्टेज 12 वोल्ट है। अब इस बैटरी के साथ में मुझे inverter का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो इस काम को करने के लिए मैं यहाँ पर Eastman Company का ही एक inverter इस्तेमाल कर रहा हूँ, जिसका रेटिंग है 1000 VA। ये जो मेरे पास में inverter है, ये inverter मेरा सोलर पे वर्क करने वाला inverter है। यानी कि इस inverter को यदि आप सोलर पैनल के साथ भी कनेक्ट कर दोगे तो आपका जो बैटरी है और जो आपका घर का लोड है, उस लोड को भी आप डायरेक्टली सोलर पैनल के द्वारा वर्क करवा सकते हो। लेकिन फिलहाल के टाइम पे मैं इस inverter का इस्तेमाल केवल मेन पावर सप्लाई के द्वारा इस बैटरी को चार्ज करने के लिए करूंगा। उसके अलावा इस बैटरी का जो पावर सप्लाई है, इसको कन्वर्ट करके हमारे इस पीसी को रन करवाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। यानी कि सिंपल कनेक्शन अभी हम करने वाले हैं। अब इस inverter और बैटरी के द्वारा कैसे मेरे इस पीसी का पूरा लोड को कनेक्ट करूंगा, उसको हम समझ लेते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होता है कि ये जो मेरे पास में बैटरी है, इस बैटरी का कनेक्शन इस inverter के साथ में करना पड़ेगा। कनेक्शन करना बहुत ही सिंपल है। आपका जो inverter होता है, इस inverter के बैक साइड में आप देखोगे तो आपको यहाँ पर एक रेड केबल और एक ब्लैक केबल मिल जाएगा। ये दोनों केबल आपके बैटरी के साथ में कनेक्ट होता है। तो सिंपली क्या करना होगा, जो आपका रेड केबल है, इस केबल को ले जाके आपके बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दीजिएगा और inverter का जो नेगेटिव केबल है, इसको ले जाके बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देना होता है। अब इस inverter में आप देखोगे यहाँ पे आपको एक और केबल मिल जाएगा। इस केबल को ले जाके आपको मेन पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट करना होगा। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे जो मेरे कंप्यूटर के लिए जो पावर सप्लाई इस्तेमाल किया गया उसको डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। सबसे पहले मैं पावर सप्लाई को डिस्कनेक्ट करता हूँ यहाँ से। ओके, इसको डिस्कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो सॉकेट इस्तेमाल किया हूँ इसको पूरा निकाल देता हूँ। ठीक है, इसमें मेरा मेन पावर सप्लाई आया है, यानी कि गवर्नमेंट का जो पावर सप्लाई आता है वो आया है। तो इस पावर सप्लाई के द्वारा मैं इस inverter को पावर सप्लाई प्रोवाइड करूंगा, जिससे कि इसके द्वारा हमारे बैटरी को चार्ज किया जा सके। तो इसको ले जाके यहाँ पे रख देता हूँ और इस inverter का जो ये केबल है इसको ले जाके मैं इस स्विच बोर्ड के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, तो मैंने इस inverter को मेन पावर सप्लाई कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है समझिए। अब इस inverter का जो सॉकेट है इसके द्वारा आपको आउटपुट पावर सप्लाई मिलेगा, तो आउटपुट पावर सप्लाई को ले जाके मैं इस स्विच बोर्ड के साथ कनेक्ट कर देता हूँ, क्योंकि मेरा जो पीसी है उस पीसी में बहुत सारे केबल है, उनको लाके यहाँ पे आसानी से कनेक्ट किया जा सकता है। तो इसका जो सॉकेट है इसको लाके मैंने यहाँ पे आउटपुट सॉकेट के साथ कनेक्ट कर दिया। ओके, अब यहाँ पे जो हमारा inverter है, इस inverter के बैक साइड में आपको यहाँ पे फैन मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे एक रीसेट करने वाली स्विच मिल जाता है। यदि आपका inverter ट्रिप हो जाता है तो इसको प्रेस करके आप रीसेट कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो हमारा बैटरी है, इस बैटरी के द्वारा कितना हमें backup मिलेगा इसके बारे में भी आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो मेरा पीसी को चालू कर देता हूँ, उसके बाद हम आसानी से ये पता कर सकते हैं कि इस बैटरी के द्वारा मुझे कितने घंटे का backup मिलने वाला है। ओके,
अब इस inverter का जो डिस्प्ले, इस डिस्प्ले पे आप देख सकते हो यहाँ पे बैटरी का सिंबल बनाया गया है और इस सिंबल में आप देख सकते हो बैटरी हमारा चार्ज हो रहा है, यानी कि हमारा जो inverter है ये inverter अभी के टाइम पे इस बैटरी को चार्ज कर रहा है। ओके, इसके अलावा जो आपका बैटरी है और जो inverter के द्वारा आउटपुट लोड मिलेगा उसका भी इंफॉर्मेशन इस डिस्प्ले पे आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो हमारा inverter है, इस inverter को यदि आप कंप्यूटर के लिए इस्तेमाल करना चाहते हो तो इस कंडीशन में आईटी मोड एनेबल होना चाहिए। अभी ये इंडिकेशन ग्लो हो रहा है, इसका मतलब ये है कि आईटी मोड इनेबल है। यदि ये वाला इंडिकेशन ग्लो नहीं होता तो ये वाला जो बटन है इसको आपको तीन बार प्रेस करना पड़ेगा। अभी तीन बार प्रेस करने के बाद बंद हो गया, इसको चालू करने के लिए तीन बार प्रेस कर दीजिए, चालू हो जाएगा। ओके, अब इस inverter पे पूरा कंप्यूटर का लोड को कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद हम कैलकुलेट करते हैं कि आखिर हमारा जो बैटरी है ये बैटरी कितना देर के लिए backup हमें प्रोवाइड करेगा। तो ये जो हमारा स्विच बोर्ड है, इस स्विच बोर्ड में पावर सप्लाई हमारे inverter के द्वारा आ रहा है। तो इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारा डेस्कटॉप है डेस्कटॉप के केबल को भी कनेक्ट कर देंगे, साथ ही साथ में जो हमारा सीपीयू है उस सीपीयू का भी केबल को कनेक्ट कर देंगे। इसके अलावा यहाँ पे मेरा जो बैक लाइट है उस लाइट को भी कनेक्ट कर देता हूँ। ओके, तीन लोड को अभी के टाइम पे कनेक्ट किया हूँ। इसके बाद मेरा जो सिस्टम है इस सिस्टम को ऑन कर देता हूँ। तो मैंने इस पीसी को चालू कर दिया हूँ। अभी के टाइम पे देखते हैं हमारे inverter पे कितना लोड कनेक्ट हो चुका है। तो आप इस inverter के डिस्प्ले पे देखोगे यहाँ पे आपको मिल जाएगा आउटपुट लोड पे 50 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी दिखा रहा है, 9% केवल लोड को कनेक्ट किया गया है।
अभी के टाइम पे हमने इस inverter को मेन पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट करके रखे हैं, जिससे कि हमें एक्चुअल पावर पता नहीं चल पाएगा। तो इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। इस पावर केबल को मैंने रिमूव कर दिया जिससे कि इस inverter को मेन पावर सप्लाई नहीं मिले। अब इस inverter और बैटरी के द्वारा आखिर मुझे कितना backup मिलेगा और फिलहाल के टाइम पे इस पे पूरा कितना वाट का लोड कनेक्ट है उसको पता करने के लिए मैंने यहाँ पे एक एनर्जी मीटर को कनेक्ट कर दिया हूँ। इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया था, तो इसके बारे में मैं एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ। ओके, तो यहाँ पे जो मेरा एनर्जी मीटर है इसके द्वारा जो लोड कनेक्ट किया गया है उसको चेक करने के लिए मैं अपने मोबाइल में देख सकता हूँ। यहाँ पे जो मेरा मोबाइल है, इस मोबाइल में मुझे ओपन करना पड़ेगा ये स्मार्ट लाइफ वाला ऐप। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे 78 वाट लोड दिखा रहा है। ये जो inverter है, ये inverter मेरा 1000 VA का है, यानी कि इस पे हम मैक्सिमम 700 से लेके 800 वाट का लोड को कनेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल के टाइम पे हमने केवल 78 वाट का लोड को कनेक्ट करके रखे हैं। अभी के टाइम पे मैं इस ड्रिल मशीन को भी कनेक्ट करके इसमें दिखा देता हूं कि ये वैल्यू हमारा चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा, जिससे कि आपको पूरा क्लियरिटी मिल जाए। ठीक है, तो ये जो मेरा ड्रिल मशीन है, इस मशीन का जो केबल है उसको मैं इस सॉकेट के साथ कनेक्ट कर दिया और इस ड्रिल मशीन को मैं रन करवाऊंगा। तो आप यहाँ पे मोबाइल में देखना, यहाँ पे पावर जो है वो बढ़ जाएगा। अभी के टाइम पे यहाँ पे 75 वाट शो किया जा रहा है। मैं ड्रिल मशीन को चालू करता हूँ, आप यहाँ पे देखना पावर बढ़ जाएगा। जैसा कि आपने देखा, ड्रिल मशीन को चालू करने के बाद यहाँ पे पावर 300 वाट चला गया था। ओके, तो आपने ये देख लिया कि मेरा मोबाइल एक्चुअल में हमारे inverter पे कनेक्ट है। इस ड्रिल मशीन को और पीसी को मैंने अभी inverter पे लोड कनेक्ट करके दिखाया। अब यहाँ पे हमें ये पता करना है कि आखिर हमारा बैटरी कितने देर का backup दे सकता है। तो इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला ये है कि आपका बैटरी कितना वोल्टेज पे ऑपरेट होता है। ये जो बैटरी है मेरा 12 वोल्ट का बैटरी है, तो 12 को मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसके ए एच से। तो इसका ए एच है 150 ए एच, तो 12 वोल्ट का हमारा बैटरी है और इसको मल्टीप्लाई करना है बैटरी के ए एच से। तो बैटरी हमारा 150 ए एच का है, तो इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया और इक्वल टू करने के बाद हमारे पास में आ गया यहाँ पे 1800। अब इसको डिवाइड करना है हमारे घर के लोड का। अभी के टाइम पे मेरा जो पीसी है, इस पीसी का लोड है 77 वाट, हम 80 मान के चलते हैं। तो इसको मैं डिवाइड कर दूंगा 80 से। 80 से डिवाइड करने के बाद यहाँ पे हमारे पास आंसर आ गया 22। ये जो यहाँ पे 22.5 आंसर आया है, इसका मतलब ये है कि ये जो मेरा बैटरी है, इस बैटरी के द्वारा मेरा जो ये कंप्यूटर है, इस कंप्यूटर को 22 आवर के लिए कंटिन्यूसली रन करवा सकता हूँ। लेकिन कोई भी लोड हमेशा 100% आउटपुट नहीं देता है, तो इसको भी मैं डिवाइड कर देता हूँ 80% से। तो ये जो टोटल आवर है, इस आवर को हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 80 से। हम मान के चलते हैं कि बैटरी का इस्तेमाल हम केवल 80% तक ही कर सकते हैं, यानी कि उसको 80% तक ही डिस्चार्ज कर सकते हैं, उससे ज़्यादा डिस्चार्ज नहीं कर सकते हैं। अब इसका आंसर फाइंड आउट करने के बाद इसको हमें डिवाइड करना होगा 100 से। तो इसको डिवाइड करने के बाद हमारे पास आंसर आ गया 18। तो इस कंडीशन में ये जो मेरा inverter और बैटरी है, ये बैटरी मेरा 18 घंटे के लिए पूरा लोड को रन करवा सकता है, यानी कि मुझे अच्छा खासा backup मिलने वाला है इस inverter और बैटरी के द्वारा। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।